Hello and welcome to my YouTube channel. My name is doctor Mohammad Danish और आज आप लोग के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ, जैसे कि हम सब जानते हैं कि अभी uh, कल उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन ने टेक्निकल एजुकेशन में लेक्चरार की और प्रिंसिपल्स की वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिसका बहुत दिन से बच्चों को इंतज़ार था, तो वो घड़ी आ गई है। और काफ़ी टाइम से बच्चे जो कि पॉलिटेक्निक्स में पढ़ाने के लिए इंजीनियरिंग की फैकल्टी के तौर पे एक अपना एक ऑप्शन तलाश रहे थे, तो उसका जो है सब्र ख़त्म हो गया है और उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन ने वो वैकेंसी का नोटिफिकेशन निकाल दिया है। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये आपके सामने Uttar Pradesh public service commission UP technical education teaching service examination आपके सामने साफ साफ लिखा हुआ है और इसकी लास्ट डेट है 12 अक्टूबर। ठीक है, तो जो भी फ़ीस सबमिट करने की लास्ट डेट है वो 12 अक्टूबर है और लास्ट डेट जो है वो ऑनलाइन सबमिशन की, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, वो है 15 अक्टूबर। ओके, तो ये जो नोटिफिकेशन आया है ये आया है आपके अलग अलग डिपार्टमेंट में, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में अलग अलग पोस्ट के लिए, अलग अलग स्पेशलाइजेशन के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं, मैं आपको ये कैटेगरी वाइज और सब्जेक्ट वाइज मैं आपके सामने ये वैकेंसीज़ को डिस्प्ले करके दिखा रहा हूँ, जिससे आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा। जैसे कि ये देख रहे हैं, प्रिंसिपल की पोस्ट जो है वो टोटल तेरह पोस्ट आई हैं, जिसमें कि अनरिजर्व जो है वो पाँच हैं और एससी की तीन वैकेंसी हैं और ओबीसी की चार हैं और ईडब्ल्यूएस की एक है, यानी कि टोटल तेरह सीटें हैं जो प्रिंसिपल के लिए हैं। इसके अलावा अलग अलग इंजीनियरिंग ब्रांचेस में, जैसे कि mechanical, electrical, civil engineering, electronics, इन सब की अलग अलग जो है आप देखिए आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा आपको। जैसे कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग में टोटल 238 पोस्ट हैं और अनरिजर्व की जो है वो 93 हैं। इस तरीके से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में 213 पोस्ट हैं, सिविल इंजीनियरिंग में 125, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में 145, केमिकल में एक सैंतालीस, कंप्यूटर में 132, पेंट टेक्नोलॉजी में 11। लाइकवाइज आपके सामने ये स्क्रीन पे मैं कुछ देर तक होल्ड कर रहा हूँ, आप आराम से अपने सब्जेक्ट वाइज देख सकते हैं। ओके, मैं थोड़ा सा मूव करता हूँ नीचे की तरफ। डेयरी इंजीनियरिंग में सात, आर्किटेक्चर में एक, लाइकवाइज फार्मेसी में भी इसमें वैकेंसी आई हैं। मतलब काफ़ी सारे ब्रांचेस में इन्होंने जो है वैकेंसीज निकाली हैं। और नॉट ओनली इंजीनियरिंग, इसके अलावा जो नॉन इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, इसमें भी इन्होंने वैकेंसी निकाली है। आपके सामने दिख रहा होगा लेक्चरार फिजिक्स, इसकी जो वैकेंसी है वो है 57 और अनरिजर्व की है 20। केमिस्ट्री के लिए है टोटल 48 सीट्स और 15 अनरिजर्व। इंग्लिश के लिए भी वैकेंसी आई है, इसमें 50 टोटल वैकेंसीज हैं और 18 जो है वो अनरिजर्व्ड हैं। उसके अलावा मैथमेटिक्स के लिए टोटल 60 सीटें हैं और 20 जो है अनरिजर्व्ड है। उसके अलावा वर्कशॉप सुपरिटेंडेंट की भी वैकेंसीज हैं 16 और लाइब्रेरियन की हैं 87। तो इन टोटल 1370 वैकेंसीज हैं, आपके सामने दिख रहा होगा स्क्रीन पे, और 523 जो है वो जनरल की हैं। उसके अलावा आपके सामने ये कैटेगरी वाइज ये वैकेंसी मैंने शो कर रखी है। ओके, और जैसा कि आपको बता दूं, इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो भी मैं आपके सामने शो कर देता हूं। जैसा कि आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैं इसको थोड़ा सा रिड्यूस करके आपको दिखाता हूँ कि क्या इसकी एलिजिबिलिटी है। उसके बाद इसका मैं फॉर्मेट दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये थोड़ा सा आपके सामने आपके सामने अगर मैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करूं तो जैसा कि आप देख रहे हैं, अगर कोई प्रिंसिपल के लिए अप्लाई करता है तो उसके लिए उसके सामने ये क्वालिफिकेशन लिखी हुई है कि he should have PhD and उसका पीएचडी होना चाहिए और first class at either bachelors और masters level in the relevant discipline. तो जो भी उसका ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन है उसमें मास्टर्स में उसका जो है फर्स्ट क्लास होना चाहिए और पीएचडी होना चाहिए। और उसके अलावा भी कुछ कंडीशंस दे रखी हैं जो कि आप अगर आप प्रिंसिपल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप उसे देख के भर कर सकते हैं। उसके अलावा बहुत सारी ये वैकेंसीज है, जैसे लेक्चरर मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इसके लिए अलग वैकेंसी दे रखी है और बी टेक और एम टेक वगैरह इसमें काउंट होता है। और इसका जो सैलरी स्केल है वो भी काफ़ी अच्छा है। अगर हम लेवल टेन की बात करें तो एंट्री पे ही सत्तावन हज़ार सात सौ है, तो काफ़ी अच्छा स्केल है। Like wise lecturer electrical engineering उसका भी काफ़ी अच्छा स्केल दे रखा है, छप्पन हज़ार एक सौ लेवल नाइन के लिए और लेवल टेन के लिए सत्तावन हज़ार सात सौ। तो इसके अलावा बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं, जैसे कि सिविल इंजीनियरिंग की, और ये सब आपके सामने मैं स्क्रीन पे शो कर रहा हूँ। तो आप चाहें तो इसकी वेबसाइट पे जाके इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और उसके साथ आप उसको आप बहुत अच्छे से उसको देख सकते हैं, राइट। तो ये बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं, आप इसको भरिए, ट्राई करिए और एक बार मेहनत करके अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए, ओके। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं। एक बार मैं इसकी जो है एज लिमिट डिस्कस कर दूं, क्योंकि एज लिमिट का थोड़ा सा इसमें क्राइटेरिया है। जैसे कि अगर मैं प्रिंसिपल पोस्ट की बात करूं तो इसमें जो प्रिंसिपल के लिए अप्लाई है वो 35 साल से कम नहीं होना चाहिए और 50 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए 1 जुलाई 2021 को, ओके। तो ये तो कंडीशन लगा रखी है प्रिंसिपल के लिए। और उसके अलावा अगर लेक्चरर के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें 21 से लेके 40 साल तक की एज वाले, यानी कि एक, एक जुलाई 2021 को 40 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो जिस किसी भी की एज अगर इसके अंडर आ रही है तो आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ छूट भी दे रखी है, कुछ रिलैक्सेशन भी है, तो वो अलग-अलग कैटेगरी में है कि अगर आप किसी कास्ट पर्टिकुलर से बिलोंग करते हैं, जैसे कि एस सी एस टी या किसी स्किल्ड प्लेयर कैटेगरी में आते हैं, तो उसमें कुछ एज का छूट दे रखी है, तो आप वो थोड़ा सा इसको डिटेल में पढ़ लीजिएगा। मैं आपके सामने ये आज ज़्यादा चीज़ें डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, लेकिन एक बस इन्फॉर्मेशन के तौर पर बता रहा हूँ कि ये बहुत अच्छा मौका है, आप इसमें ट्राई करिए। और काफ़ी ज़्यादा सीट आई हैं, बहुत टाइम से बच्चे इसमें इसको वेट कर रहे थे, ओके। तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं और इसका ऑनलाइन ही फॉर्म भरा जाएगा, जैसे कि और UPSC के या यूपीपीसीएस के जैसे एग्ज़ाम होते हैं तो इसका ऑनलाइन फॉर्म भरा जाता है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए, ठीक है। बहुत अच्छी वैकेंसीज़ हैं और काफ़ी टाइम से बच्चे इसको वेट कर रहे थे, तो मुझे लगता है आज के लिए इतना ही। और ये अगर मेरी इन्फॉर्मेटिव व्यूज़ आपके सामने मैंने शेयर करी, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो उसको ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल Danish Career Counseling, जिससे कि इस, मैं इस तरीके की और आपके लिए informative videos time to time share करता रहूँ। ओके, तो धन्यवाद, thanks for watching, thank you.